नमस्कार साथियों, आप लोग मुझे लगता है किसी ना किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, तभी आप लोग हमसे जुड़े हुए होंगे। और मेरा ऐसा मानना है देखिए कि आज के समय में आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, फिर चाहे UPSC हो, फिर चाहे आपकी स्टेट PCS हो, जिसमें आप देखिए mppsc हो गया, बिहार PCS हो गया, छत्तीसगढ़ PCS हो गया, राजस्थान PCS हो गया, आपका उत्तर प्रदेश PCS हो हो गया। आप लोग जो सिविल सर्विस देखते हैं ना, ias देखते हैं ना, उसी की तर्ज पर आप देखते हैं कि आपकी स्टेट में भी स्टेट PCS होता है। फिर आप देखते हैं कि सेंट्रल लेवल पर भी कई तमाम एग्जाम होते रहते हैं, आप देखते हैं स्टेट लेवल पर भी कई तमाम एग्जाम होते रहते हैं। और इन सब के लिए करंट अफेयर्स बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है। और आप देखिए कि अगर आप लोग अपनी परीक्षाओं के जिस भी परीक्षा की तैयारी करें, उसके कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठाएंगे, उन्हें पढ़ेंगे, उनका मूल्यांकन करेंगे, तो मुझे लगता है ये करंट अफेयर्स के बारे में आप लोग समझ पाएंगे कि करंट अफेयर्स आपकी परीक्षाओं के लिए कितना महत्वपूर्ण रहता है। और हर एग्जाम में अच्छी खासी संख्या में करंट अफेयर्स से क्वेश्चंस आते हैं। और मुझे लगता है कि uppcs, mppsc, Bihar PCS या सिविल सर्विस की जो प्रीलिम्स देने जा रहे होंगे, उनके लिए आप देखते होंगे वो बड़ी बड़े इंतजार करते हैं इस बुक्स का। इसका नाम है sam Samayik सामयिक घटना चक्र, जिसे आप लोग क्या कह देते हैं, दृष्टि घटना चक्र। और ये आप देखेंगे कि एक जून से एक जून 2021 से 10 मई 2022 तक जो भी घटनाएं घटी हैं उन सबको इसमें शामिल किया गया है। और वैसे भी आप सभी जानते हैं कि इतने इतने ही महीने से आप देखिए इतना ही टाइम का एक तरह से करंट अफेयर्स की आप, आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस बनते हैं। तो एक जून 2021 की बात हो रही है। एक जून 2021 से जो भी घटनाएं हमारे देश में घटी, दुनिया में घटी और जो आपके लिए परीक्षा के लिहाज से महत्वपूर्ण हो सकती हैं, उन सब के बारे में आज हम लोग इन क्लासों में बात करेंगे। और जैसा कि आपको बताया है कि और हर बार आपने देखा होगा आप लोगों की मांग भी रहती है कि इस बुक्स को मंगाना चाहिए, इस पर बात करनी चाहिए हमें। और पिछले सालों में भी हम लोगों ने इस बुक्स को खरीदा था और आप लोगों के लिए ही खरीदा जाता है। और एक जून 2021 से 10 मई 2022 तक इसमें सभी घटनाएं शामिल की गई हैं। ये आपका करंट अफेयर्स रहेगा। इसमें हमें पढ़ना क्या क्या है, सबसे बड़ी बात ये है। आप लोग पहले टॉपिक को देख लीजिए कि हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे इस बुक्स में। हम लोग सबसे पहले राष्ट्रीय परिदृश्य देखेंगे, इसमें अटल न्यू इंडिया को इंडिया चैलेंज 2.0 देखेंगे, रायसीना संवाद 2022 देखेंगे, प्रधानमंत्री की जम्मू एवं कश्मीर यात्रा रही है उस पर भी बात करेंगे, हरित हाइड्रोजन संयंत्रों के बारे में बात करेंगे, स्मार्ट सिटी के बारे में बात करेंगे, स्मार्ट शहरीकरण 2022 पर भी बात करेंगे, शायद आप देखेंगे कि 100% गोल्डन सेहत कार्ड पंजीकरण वाला पहला राज्य, इस पर भी बात करेंगे हम लोग। आंध्र प्रदेश में तेरह नए जिले बने हैं, उन्हें भी देखेंगे। नागालैंड देश की पहली कागज रहित विधानसभा बनी है, इसे भी देखेंगे। Skoch state of government governance report card 2021 को भी देखेंगे। पांच राज्यों में जो विधानसभा चुनाव हुए 2022 में, उन्हें भी देखेंगे। राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम के बारे में भी बात करेंगे हम लोग। राघन मिशन मिशन इंद्रधनुष 4.0 के बारे में बात करेंगे। गोवर्धन संयंत्र इंदौर के बारे में बात करेंगे। ओफरी भद्रा परियोजना को राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा, इस पर भी बात करेंगे। इस्माइल योजना को भी देखेंगे। अटल सुरंग विश्व की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग है। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी पर बात करेंगे। पर्वतमाला परियोजना को भी देखेंगे। कानपुर मेट्रो का शुभारंभ देखेंगे। इतना हम सब लोग राष्ट्रीय परिदृश्य में कवर करेंगे। और याद रखिए, इतना अगर आप लोग कवर कर लेते हैं तो मुझे लगता है कि करंट अफेयर्स आपका कवर हो जाता है और काफ़ी हद तक आप लोग उस स्थिति में पहुंच जाते हैं कि आप लोग एग्जाम में जो भी क्वेश्चंस करंट अफेयर्स से पूछे जाते हैं तो उनके आंसर दे पाएंगे आप लोग। फिर हम लोग दूसरी क्लास में बात करेंगे, विधिक परिदृश्य को देखेंगे। इसमें हम लोग रक्षा अधिग्रहण प्रक्रिया 2020 में संशोधन हुआ है, उस पर बात करेंगे। निधि नियम 2014 को देखेंगे। दिल्ली नगर निगम संशोधन अधिनियम 2022 आया हुआ है, उसे भी देखेंगे। दंड प्रक्रिया शनाख्त अधिनियम 2022 को भी देखेंगे। संविधान अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन अधिनियम 2022 को देखेंगे। संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन अधिनियम 2022 को भी देखेंगे। संविधान अनुसूचित एवं अनुसूचित जनजाति आदेश दूसरा संशोधन विधेयक 2022 को देखेंगे। निर्वाचन विधि संशोधन अधिनियम 2021 को देखेंगे। स्वापक औषधि और मना प्रभावी संशोधन अधिनियम 2021 को देखेंगे। उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय न्यायालय न्यायाधीश वेतन एवं सेवा शर्तें संशोधन अधिनियम 2021 को देखेंगे। बांध सुरक्षा अधिनियम 2021 पर भी बात करेंगे। कृषि विधि निरसन अधिनियम 2021 को भी देखेंगे। केंद्रीय सतर्कता आयोग संशोधन अधिनियम 2021 देखेंगे। ड्रोन नियम 2021, पेटेंट संशोधन नियम 2021 पर भी बात करेंगे। तो ये हम लोग विधिक परिदृश्य को कवर करेंगे एक क्लास में। फिर अगली क्लास में हम लोग अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य देखेंगे और इसमें अंतर्राष्ट्रीय संबंध हो गए, भारत के साथ अन्य देशों तथा विभिन्न देशों के पारस्परिक संबंधों को देखेंगे। फिर हम लोग अंतर्राष्ट्रीय प्रकरण देखेंगे। 2020 से 21-22 के दौरान घटित सभी महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर एक सामान्य चर्चा कर लेंगे। अंतर्राष्ट्रीय जो सम्मेलन हुए हैं, आर्थिक, राजनीतिक और बहुउद्देशीय सम्मेलनों पर एक हम लोग एक ओवरव्यू ले लेंगे। अंतर्राष्ट्रीय चुनाव और सत्ता परिवर्तन जो हुए हैं, चुनाव और सत्ता परिवर्तन दुनिया भर में आप देखते हैं देशों में चुनाव होते रहते हैं, तो उस पर भी बात कर लेंगे। और अंतर्राष्ट्रीय आपदाएं जो आई हुई हैं 2021-22 में, उन्हें भी हम लोग देख लेंगे, क्योंकि उनसे भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं।
आर्थिक परिदृश्य भी देखेंगे। सबसे बड़ी बड़ी बात रहती है केंद्रीय बजट, और आप देखते हैं कि केंद्रीय बजट से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चन आता है। आर्थिक समीक्षा भी देखेंगे, राष्ट्रीय आय, मुद्रा, बैंकिंग, कृषि उद्योग, वैदेशिक क्षेत्र, विश्व अर्थव्यवस्था के सभी महत्वपूर्ण मुद्दों को भी हम बात करेंगे। फिर हम लोग वैज्ञानिक परिदृश्य देखेंगे अगली क्लास में। नव अन्वेषित आकाशीय पिंड पिंड, सौरमंडलीय अन्वेषण, अंतरिक्ष यान उपग्रह, खगोलीय दृश्य, तकनीकी आविष्कार, सूचना एवं प्रौद्योगिकी और निदानिक अनुसंधान, क्लोन एवं जीनोम जीनोम मानचित्रण तथा अद्यतन पर्यावरण विज्ञान पर हम लोग बात करेंगे। और फिर देखिए, याद रखिए, हम लोग उत्तर प्रदेश विशेष पर बात करेंगे, लेकिन लास्ट में हम लोग देखेंगे। पहले इससे क्या रहेगा कि जो uppcs की तैयारी कर रहे होंगे उनके लिए सेपरेट काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है क्लास। और आप देखेंगे UPSC की तैयारी कर रहे हो, जो mppsc की तैयारी कर रहे होंगे, बिहार PCS की तैयारी कर रहे होंगे, तो आप सभी जानते हैं कि कम ही उत्तर प्रदेश विशेष से उनकी परीक्षाओं में कम ही क्वेश्चंस आएंगे। तो पहले वो लोग करंट अफेयर्स से पढ़ लेंगे, और जो उत्तर प्रदेश की तैयारी कर रहे होंगे किसी एग्जाम की, तो उसके लिए अलग से लास्ट में क्लास मिल जाएगी। आपको परेशान नहीं होना है, करवाएंगे सब कवर, लेकिन थोड़ा एक तरह से क्रम से करवाया जाए। फिर हम लोग देखिए संक्षिप्तियां पढ़ेंगे, चर, इसमें चर्चित व्यक्ति हो गए, चर्चित स्थल हो गए, पुरस्कार सम्मान हो गए, ऑपरेशन अभियान हो गए, सम्मेलन समारोह हो गए, योजना परियोजना हो गई, संधि समझौते हो गए, संग, संगठन हो गए, आयोग समिति हो गए, चर्चित वर्ष दिवस हो गए, चर्चित चर्चित पुस्तकें हो गई, अन्य विविध विविध अद्यतन महत्व की घटनाओं का संक्षिप्त हम लोग वार्षिक आकलन देख लेंगे। फिर हम लोग खेल परिदृश्य पर बात करेंगे एक क्लास में, लॉन टेनिस, टोक्यो ओलंपिक 2020, पैरा ओलंपिक 2020, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ये 2020 के भली हों लेकिन 2021 में जाके हुए थे। Cricket, hockey, football, table tennis, मुक्केबाजी, बिलियर्ड्स, स्नूकर, अन्य खेल घटनाओं का जो भी वार्षिक, जो भी आप देखिए कि घटनाएं घटी इन सालों में, उन पर हम लोग बात करेंगे। तो इन सब पर, पर हम लोग बात करेंगे। और यकीन मानिए आप लोग, और कि अगर पुराने तरीके से आप लोग करंट अफेयर्स को फॉलो करते आ रहे हैं, और तो मुझे लगता है कि एक तरह से आप लोगों को मालूम ही रहा होगा कि कितने क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आप लोगों को करंट पढ़ना भी चाहिए, और वैसे आप लोगों से बोलता भी रहता हूँ, कम से कम एक न्यूज़पेपर आप लोग फॉलो करते रहिए। अगर आप लोग हिंदी मीडियम से हैं तो जनसत्ता हो गया, दैनिक जागरण हो गया, दैनिक भास्कर हो गया, इनके सबके राष्ट्रीय संस्करण की बात करें। और इंग्लिश मीडियम से हो गया तो आप देखते हैं द हिंदू आप लोग पढ़ सकते हैं, इंडियन एक्सप्रेस पढ़ सकते हैं आप लोग। तो चलिए एक हम लोगों ने ओवरव्यू ले लिया है कि हमें इस पुस्तक में पढ़ना क्या क्या है। उत्तर प्रदेश विशेष के लिए अगर किसी को पढ़ना है, अगर वो उत्तर प्रदेश का है, उसे जरूरी देखना है, तो मुझे लगता है कि वाराणसी में स्किल इंडिया अंतर्राष्ट्रीय केंद्र पर बात करेंगे। ई पेंशन पोर्टल देखेंगे। और बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे पर इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड्स प्रतियोगिता पर राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक, ऑपरेशन कायाकल्प, लखनऊ में राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र, दस्तक अभियान, गीतांजलि श्री की कीर्ति रेत समाधि, अयोध्या एयरपोर्ट, जैम पोर्टल से खरीदारी में उत्तर प्रदेश शीर्ष शीर्ष पर, लोक निर्मा निर्मला सम्मान 2022, तीसरा राष्ट्रीय जल पुरस्कार उत्तर प्रदेश सर्वश्रेष्ठ राज्य रहा है। सतीश महाना ये उत्तर प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष बने हैं। और हिंदी साहित्य सम्मेलन, उत्तर प्रदेश की आरती राणा एवं नीरजा माधव नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित, अंतर्राष्ट्रीय ध्रुपद मेला और 2022 लखनऊ में देश का पहला ग्रीन बूथ, संजय गांधी पीजीआई में रोबोट से ऑपरेशन, स्वदेशी सर्च इंजन भारत सर्च। और मुझे लगता है कि ज़्यादा इसमें भी टाइम नहीं लगेगा, तो आप लोग सभी लोग किसी भी स्टेट के रहने वाले हो वो भी इसको देख लीजिएगा। क्वेश्चंस हो सकता है कि एक दो क्वेश्चंस पूछ ले इससे भी, और एक महत्वपूर्ण रहेगा आपके लिए। और इतना सब कवर कर रहे हैं, आप सोचिए कि पूरा ग्रंथ पढ़ ले रहे हैं, तो एक और क्लास आप लोगों के लिए पढ़ लेना चाहिए। चलिए तो हम लोग बात करेंगे अगली क्लास में, एक एक टॉपिक को पढ़ेंगे और विस्तार से पढ़ेंगे और सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगी जिसके, जिसमें करंट अफेयर्स पूछा जाता हो, ठीक है।